यार एक काम करो पांसो काई डाग दो क्यों बार बार रेडियो स्टेशन चेंज कर रहे हूँ कब से कोशिश कर रहे हूँ कि अच्छा काना लगाओ लेकिन हर स्टेशन पर भाजपा सरकार के विज्यापन खतम होने का नामी नहीं लेते वो देखो पेट्रोल सेंचुरी मार रहा है और वो गैस सिलेंडर 900 के उपर पहुच किया और ये भाई साब या खड़े खड़े बस मुस्कुर आ रहे हैं बार बार स्टेशन चेंज करने से कुछ नहीं होगा इस बार एक काम करते हैं ये विज्यापन वाली भाजपा सरकारी चेंज कर देते हैं कॉंग्रेस के साथ वक्त है बदलाव का हिम्मत करो आगे बढ़ो अपने लिए अब तो लड़ो बीजेपी जूटी सरकार है नियत पे इसकी धिकार है बदलाव यहा लाने के लिए अब हो जाओ तैयार कॉंग्रेस के साथ वक्त है बदलाव का आप देख रहे हैं दखल्लियोग्ट अब देख रहे हैं दखल्लियोग्ट है यह बहुत ही पॉजटिव है हम लोग जितनी आशा कर सकते हैं उस आशा से भी आगे जाकर ऐसा लगता है कि लोगों ने एक मन बना लिया है कि अब इस पद्रा साल पुरानी सरकार को इतने मौके दे दिये अब इसको बदलना है तो एक ग्राउंट्स्वेल एक लहर कहिए सभी जगह लोगों के मन में है अच्छे तरीके से चुनाव प्रचार के लोगों तक पहुंचके हम लोगों को पार्टी के साथियों को मेदवार के जो ट सबसे बड़ी बात उनकी वादा खिलाफी उनने बहुत सारी चीजों को कहा और डिलिवर ने किया पिछले साल के आप भुछना पत्र में देखेंगे तो पहले पन्ने के अगर 21 बिंदू थे तो उसमें से उन्होंने तीन चार पे भी डिलिवर ने किया ना केवल किसानों का बुनस और एक एक दाना खरीदने की जो बात उन्होंने की थी और 21 समर्थनबूर ना केवल वो उन्हों उन्हों उपलब नहीं कराया पेंशन जैसी बात जो आखरी पंक्ती में खड़े वे नागरिकों के लिए समाज के नागरिकों के लिए होती है उसको भी दोगुना करन ऐसा लगा कि मुख्य मंत्री और उनके तदकालिन इमिजिट जो कैबिनेट है वो अधिकारियों से घिर गई है अधिकारी ही काम कर रहे हैं और जन्पतिनिधी बहुत पीछे है पजयती राज जन्पतिनिधी हो नगरी निकाय के जन्पतिनिधी हो पूरा अधिकारी तंतर इनके उपर हवी है यहां तक कि आप देखेगा कि सत्ता दल के पदाधिकारी और उनके सदस्वी होंगे तो वो अधिकारी के अधीन काम कर रहे हैं ऐसा कई जगा में सूस होता है और यही कारण है कि चाहे निर्मान की गुणवता की बात हो चाहे पेंशन की डिलिवरी की ब है शिक्षा की सेवाएं हो आप सभी बुन्यादी छेत में देखेंगे कि यह सरकार पूरी तरह से विफल रही है यूमन डिवलप्मेंट इंडेक्स के संदर में भी आप आगड़े उठा के देख लीजे जो सुधार हुआ है वो सुधार भी राश्टिय औसद से अभी भी ह उसके उपर हमने चतियसगर को पहुँचाया होता मातरित मृत्युदर शिशु मृत्युदर इत्यादी जो और पैमाने होते हैं मानव विकास सूझकांग के इसमें चतियसगर राश्टिय और श्रत से पीछे है गरीवी रेखा पूरे देश में सरवादिक अगर गरीवी र रिजर्ब बैंक के आगरे प्रकाशित हुए थे कि 39.9% ग्रामीन और शेहरी चेत्र मिला कि और 44% से ज्यादा ग्रामीन चेत्र में गरीवी रेखा के नीचे रहने वाली आबादी आज के दिन चतिसगर में हो गई है आप सिक्षा के चेत्र में देखेगा तो 21 बड़े पार है तो बड़ी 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 चिंदा की बाक चरतीजगर के लिए है ट्राइबल राइट्स को एंशूर करने की बात है तो आप देखें ट्राइबल राइट्स पंचैती राज के क्रिआन-फिरिण के संब communist में उनके जो अधिकार है उसके संदब में इस सरकार ने हस ट्राइबल समाज के लोग, पिछड़ा वर के लोग, अनुसुचे जाती के लोग, अन्य लोग जो परंपरागत बन के निवासी हैं, जिनको कानून के दाइरे में, अगर वो तीन पीड़ी से, जो 75 साल से शित्हिल कर दी गई थी, तीन पीड़ी से अगर वो उस गाउं में र के लिए हैं, ना अन्य वर्क के लोगों को, पिछड़े वर्क के लोगों को, अन्य अनारक्षित वर्क के लोगों को, जिनका कानून के दारे के अंदर अधिकार बनता है, उनको नहीं दिया गया, पीड़ी एस में 35 किलो से 7 किलो चावल के वितरन को कर दिया गया, सिचाइक प्रदिशत बढ़ोतरी सिचाइक शम्ता की पहले दो सालों में है 36 गड़ में और क्रमशा अगर उसके बाद आप देखते जाईए का तो सिचाइक की निर्मित शम्ता प्रद्य एक वर्ष गिर्थी चली गई यहां तक की पिछले 18 सालों में हमारी और सत जो सिचाइक शम्ता में वर्द्य है वो 6.65 है तो 6.65 की वर्द्य और ये निर्मित वर्द्य दिखाई जाती है दूसरे तरफ जो हमारे निर्मित बांध है उनकी सिचाइक शम्ता कम होती चली गई है रख रखाओ कि आभाओ में कहीं जो जो छटकिन है जो हमारा गेट है, कहीं हमारा गेट काम नहीं कर रहा है, कहीं गेट हमारा लीग कर रहा है, कहीं नहेर टूट गई है, कहीं नहेर के जो गेट्स हैं, जो पुलिये बना के पानी को आगे ले जाये जाता है, कहीं एक्वडक्ट हैं, अने को जगह निर्मिच छम्ता का भी उपय नहीं हो पारा है तो सिचाए के इस छेत्र में भी जो बुन्यादी आवशक्ता किसानों की है ये सरकार पीछे रही है और ये कारण है और बहुत सारे और कारण है नक्सलवाद की स्थित्री को आप देखिए चाथिस गड़ की निर्मान के समय अगर पाच हजार अर्थ सैनिक बल और पुलीस बल से बस्तर समलता था तो आज 30,000,000,000 चालीस अजार फोर्स यहां पर उपलब्द है अर्थ सैनिक बल यहां पर उपलब्द है नए लोगों की भरती पुलीस में हुई है बावजुद इसके अभी कुछी दिन पहले पहले एक दिन सूचना आती है कि पांस सैनिक बलों की और पुलीस फोर्स की तैनादी के बाद लगातार समस्या बनी गई है महिलाओं के संदर में आप देखिए उनकी रक्षा-सुरक्षा के संदर में देखिए युवाओं के संदर में देखिए उनके रोजगार के पैमानों को देखिए आज 24,000,000 से ज़्याद अधिकारी करमचारी है हमारे तुद्दिय जतुट वर्क के विशेष करके जो सर्विस में हैं उनकी वेतन विसंगतियां हैं सिक्षा करमियों की वेतन विसंगतियां हैं चार वितनमान बढ़ाने की जो क्रमोनती की बात है, उस पे समझवता करके सरकार मुख करके उसको तीन क्रमोनती पे चली जाती है, सम्मिलियन की बात आती है, तो वर्ग एक के शिक्षकों को आठ साल में सम्मिलियन के सीमा लगा दिया जाता है, और वितन का अंतर अगर आप तो वर्ग एक और दो में जहां स्विकारे है, वहां दो और तीन में बहुत जादा अंतर अलग अलग वर्ग में कहीं पटेल को देखे, तो कहीं गौंटिया को देखे, कहीं आप कोतवार को देखे, कहीं मितानिन को देखे, कहीं आंगर पाड़ी कार्यकरता को देखे, रसो पता तोडने वाले मुंशी हैं उनकी स्थिती को देखिए आप धान खरीदी जहां होती है उस सुसाइटी के प्रबंदन को देखिए आप आगे जाते जाए ब्लॉक में हमारे सचिव जो कलक्स काम करते हैं उनकी स्थिती को देखिए नर्सिस की स्थिती को आप देखिए आप पूरे अमले को नीचे से उपर जाके देखे सरकारी अमले को आपने जिस प्रकार की विवस्ता बना के रखी है इतनी असामानताओं को आपने विद्धिमान रखा है तो कैसे मनोबल बढ़ेगा कैसे मनोबल बनेगा आप अस्पताल में जाएए तो नर्सिस को देखे आप अस्पताल में जाएए तो वहाँ की ड्राइवर्स को देखे वहाँ वाट बॉइस को देखे डॉक्टर्स की स्थिति सब जगे देखे आपने विवस्ता क्या बना के रखी है गाउं में डॉक्टर्स की उपलब्दी उपलब्दा और वहाँ उपकरण की स्थिति को देखे तो ये पंदरा साल में जो परिपक्व होके अनुभा प्राप्ट करके जिस सरकार को डिलिवरी अपनी बढ़ानी थी वो सरकार का काम गिरावट की तरफ चलता चला गया है शिधिलता आती चली गई है मान लोग की अब ठक से गए हैं पंदरा साल हो गए आगे काम करने की सितियां उनकी नहीं रह गई है ये सारी बातें आम लोग महसूस कर रहे हैं और तब ये ग्राउंड स्वेल है तब ये लहर सी बनी भी है कि नहीं इनको तो हटाना है इनको तो हटाना है मुदी फैक्टर तो पिछले बार भी काम नहीं किया था लोग सभा में काम किया था जरूर काम किया था मुझे अपने चुनाओं की बात अच्छे से याद है हम लोग लोगों के साथ बैठे थे और उन्होंने सपष्ट कहा था कि नहीं बाबा ये चुनाओं में तो हम लोग साथ दे रहे हैं लेकिन अगले चुनाओं में मत देए तो और मुदी जी उनकी आखी सभा संजोग से उस पार अंभिकाई पूर में थी और अंभिकापूर में लाल किला बना था बगएरा बना था लेकिन प्रभाव आप देखिएगा तो मुदी जी की लास सभा में सरगुजा लोग सभा के आठ में से साथ सीट कॉंगरेस को में और अमूमन सेंटर की जो इशूज हैं वो राज में राज की चुनाओं में प्रत्मिक्ता में आगे नहीं रहते हैं उनके लीडर्स का आकर्शन जरूर रहता है राहुल जी आएंगे उनका आकर्शन रहेगा राहुल जी कुछ बात कहेंगे उसका असर होगा अब मोदी जी आके जिस बात को कहेंगे अगर चौकिदार की ही स्थिति कॉंप्रमाइज हो गई है आप जिसके साथ मेहुल भाई कहेंगे चाय पी रहे हो उनको चाय को बुला रहे हो और दूसरे दिन वो भाग जा रहे हैं आपके मंद्री के साथ वहाँ पर बैठे वे हैं दूसरे दिन वो पता चला विदेश निकल के चले गए जब ये बातें सामने आ जाती हैं तो आपका जो प्रभाव है वो अपने आप भड़ जाता है वो प्रभाव नहीं रहा हो दिजी करता ये सिक्के के दो पहलू होते हैं कॉंग्रेस की नितियों को भी प्रस्तुत किया जा रहा है और आप किसी भी सभाव में जाके देखिए जब रोन वेवर की बात आती है तो कितनी तालियां बस दी है ये सरकार के पास पंद्रे साल का मौका था उनने क्यों नहीं किया जिस दिन आचार सहीता लागू हुई उसी दिन उनने कैबिनेट की मीटिंग की उसी दिन कैबिनेट मीटिंग के बाद आचार सहीता लागू हुई इनको ख़बर लग जाती है और उनके पास मौका था क्यों नहीं उनने किया आप अगर कहते हैं कि हमदान खरीदी का भाव बढ़ाएंगे आपने कहा और नहीं किया और कॉंग्रेस अपने तरफ से कहते है कि हमदान के खरीदी का भाव कम से कम इतना आपको देंगे कम से कम पची सो आप लोगों के रिस्पॉंस देखिए कैसा आता है रोजगार के लिए इनके पास मौके थे हम बेरोजगारी भता देंगे आपने क्यों नहीं दिया पंद्रा साल में आपने दिया और उसको विट्रॉक लिए देने की बात कही और फिर नहीं दिया और कॉंग्रेस के तरफ से जब ये कहा जाता है कि दस लाख युवाओं को युवत्यों को हम कम से कम दो हजार रुपया एक राशी स्टाइपन्ड हम उपलब कराएंगे और आपसे हम कुछ काम भी लेंगे यह नहीं की घर बैटने के लिए हम अपने आने वाली पीड़ी को सुस्त कर दे रहे हैं शितिल्क बना देंगे उनकी मानसिक्ता को बिगाट लेगे इनकी तो आइसी ही chests ले ले नो उनको काम दे कि उनप क्यों नहीं किया जा सकता है इनके माध्यम से गाउं में घर में आप पेंशन क्यों नहीं डिलिवर करासकते अन्यें बहुत सारे काम रहते हैं जिनको आप सीक्ष को द्रॉडाते इन से क्यों नहीं आप delivery ले सकते हैं अनेकों काम हैं लोग शिकायत करते हैं कि हमारे certificates नहीं बनते कास certificates बार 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 चक्कर लगाना पटता आप home delivery certificates की क्यों नहीं कराते हैं आपके पास manpower है उनको engage करिए आप जिनको रुजगार दे सकते हैं रोजगार दीजे प्राइविट सेक्टर में इंशोर करिए कि सत्थिसगार के लोगों को ही मिले zero outsourcing करिए फिर निजी काम करने के लिए उनके लिए धनराशी उपलत कर इतने सारे विकल्ब हैं इसमें काम नहीं होने के कारण जब आप इस बात को करते हैं तो कॉंग्रेस पार्टी को भी रिस्पॉंस मिलता है आप पंचाइती राज और नगरी निकाय के चुने हुए प्रतिनिदियों की अभमाना की जबाब बात करते हैं और कॉंग्रेस पार्टी उस बात को सुनिश्चित करने की जिम्मेधारी लेती है कॉंग्रेस पार्टी को भी खुले रिस्पॉंस मिलता है जन्पतिनिधी जानते हैं कि किस दबाव में उससे काम लिया जा रहा है कितनी उनकी अभमाना होती है कितनी उनकी वेज़ती की जाती है किस प्रकार का शाश्किय तंत्र ने उपर से चकड दिया है पूरी विवस्ता को और उनको कितनी घुटन हो रही है तो आप जब ये कॉंग्रिस पार्टी बात करती है तो कॉंग्रिस पार्टी को भी रिस्वांस मिलता है सिक्षा की गुणवत्ता की सुधार करने की जब आप बात करते है तो ये नहीं कि रमन सिंग की सरकार ने हमको 21 राज्यों में अठारवे पैदार पैदान पे बैठा दिया इसलिए उनको हटाना है इसलिए तो उनको हटाने है और हटाने ही चाहिए लेकिन कॉंग्रिस पार्टी जब आके नहीं विवस्ता की बात करती है कि प्राइवेट स्कूलों में बैदर पढ़ाई क्यूं दिखती है आप नरसरी केजी वन केजी टू से बच्चों को भेज़ के बढ़ाते हो हमारे सरकारी स्कूल में क्लास वन से पढ़ा ही चालू होती है फॉर्मल एजुकेशन तीन साल अगर ढ़लने वाला बच्चा जो ढ़ल जाता है पांच साल की उमान में यह मनोवग्यानिक कहते हैं कि मानव उत्थान या मानव तरक्की या उसको ढ़लने की जो बात होती है पहले पांच साल में लगभग साचे में व्यक्ति ढ़ल जाता है तो उस पांच साल में पंदरा साल में आपको किस ने रुका था आंगन बाडियों में अच्छी सिक्षा, नर्सरी की सिक्षा, फॉर्मल नर्सरी, फॉर्मल केजी वन, फॉर्मल केजी टू तो जब यह बात आप करते हो तो लोगों को लगता है कि हाँ कॉंग्रेस पार्टी ठीक सोच रही है अब बिरुजगारी है, एक बच्चा, एक बच्ची दस-दस बार फॉर्म लेकि बिरुजगारी के लिए अपना किसी नौकरी के लिए फॉर्म भरता है और आप वेवसाय आपने उसका बना रखना है, तीन-तीन सो रुपए, पात-पात-तीन रुपए आप एक फॉर्म की कीमत लेते हैं बिरुजगार से तीन सो रुपए का फॉर्म, तीन सो रुपए, ये क्यों होना चाहिए, ये क्यों नहीं हटाये जा सकता है तो इतनी छोटी सी बात जब कॉंग्रिस पार्टी कहती है, कि या तो निशुल खा मुपलत कराएंगे, नहीं तो जो उसका चपाई खर्च है आज एक पन्य के छापने का कितना कीमत लगता है, एक रुपएस ज़्यादा लगेगा, उसको आप प्रिंट करेएगा तो आठाने बाराने में प्रिंट हो जाता है, प्रिंटिंग प्रेस में आप जाओगे तो, उसके लिए तीन सो रुपए लेना, कितने पन्य का फॉर्म प्रिंट की सुविधा के साथ दरों में गिरावट आना चाहिए अगर इसमें सुधार है, आप एक एक पन्य का साथ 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 सातर सातर असी एसी रुपया ले रहे हैं, उसके फोटो कॉपी कराके उसको आउनलाइन भेजने का सतर रुपया आप ले रहे हैं, जो कंपनी आ आते हैं, जिस कारण से सरकार के खिलाब भी नाराजगी हैं और कॉंग्रेस के पक्ष में भी उमीद है और वातावर्ण है आप देख रहे हैं, तक खल्यूज यार एक काम करो, पास्व करें डाल दो, क्यों बार बार रेडियो स्टेशन चेंज कर रहे हूँ, कब से कोशिश कर रहे हूँ कि अच्छा काना लगाओ, लेकिन हर स्टेशन पर भाजपा सरकार के विज्यापन खतम होने का नामी नहीं लेते, वो देखो, पेट्रोल कॉंग्रेस के सार, वक्त है बदलाव का कॉंग्रेस के साथ, वक्त है बदलाव का